महान दियो प्रदान मत्री जी थमस्कार मेरा नाम यादा आनुशा है मैं गौवनमेंट जूनियर कॉलिज नाउलंजा में बारह कफ्षप पर रही हूँ मैं कमम जिले तिलंगाना से हूँ सर मेरे सवाल यहाई की जब सिक्षक हमें पढ़ाते हैं तो हम समझ जाते हैं लेकिन कुछ समय या कुछ दिनों के बाद हम बुल जाते हैं खुरुपया इसके बारे में मेरी मदद करें धन्यवाद सर धन्यवाद अनुशा मान्यवर हमें एक अन्य प्रश्ण नमो एप के माध्यम से प्राप्त हुआ है जिसमें प्रश्ण करता गायत्री सक्सेना जानना चाहती है परिक्षा देते समय उनके साथ अक्सर ऐसा होता है जो पढ़े और याद किये हुए विशे हैं वो भी परिक्षा हौल में भूल जाते हैं जबकि परिक्षा से पहले या परिक्षा के बाद साथियों से बात करते समय उन्हें वही जवाब ध्यान में रहता है ऐसी स्थिती को बदलने के लिए क्या करना चाहिए मान्यवर, अनुशा एवं गायत्री सक्सेना के जैसे प्रश्न अनेक अन्य लोगों के मन में भी है जिनका संबंद स्मरन शक्ती से है कृप्या इस दिशा में मार्ग दर्शन कर कृतार्थ करें माननिय प्रधान मंत्री जी शायद हर विद्यार्फी के दिमाग में ये विशय कभी ने कभी तो एक समस्या बन करके खड़ा हो ही जाता है हर एक को लगता है कि मुझे याद नहीं रहता है ये मैं भूल गया लेकिन आप अगर देखेंगे इवन एक्जाम के टाइम पर अचानक ऐसी चीज़े आपकी निकलने लगेगी कि आप आपको कभी एक्जाम पर आ रहे मैंने तो पिछले हपते भर मैं कभी इस विशे कुछ होआ नहीं था अचानक क्वेशन आ गया लेकिन मेरा जवाब बहुत अच्छा हो गया मतलब कहीं पर स्टोर था आपका भी ध्यान नहीं था अंदर स्टोर था और वो स्टोर क्यों था क्योंकि जब वो भर रहे थे तब दरवाजे खुले थे कबड़ खुला हुआ था इसलिए अंदर हो गया अगर कबड़ बंद होता कितना ही परोस्ते कुछ नहीं जाता और इसलिए कभी-कभी ध्यान शब्द ऐसा है कि लोग उसको योगा, मेडिटेशन हिमाले, रुशी बुनियों वहां जोड देते मेरा बड़ा सिंपल सा मत है ध्यान का मतलब क्या है अगर आप यहां आए लेकिन अभी आप सोते होंगे कि मम्मी घर पर टीवी देखती होगी वो धुनती होंगी मैं किस कौने में बैठा हूँ मतलब आप यहां नहीं है आप घर में है आपके दिमाग में यही है है कि मंभी टीवी देखती होगे कि नहीं देखती होगे मैं यहां बैठा हम वो उनको नजर आया होगा कि नहीं आया होगा आपका ध्यान यहां होना चाहिए था लेकिन आपका ध्यान वहां है मतलब आप बेध्यान है अगर आप यहां है तो आप ध्यान में है आप वहां है त ध्यान को इतनी सरलता से जीवन में स्विकार कीजिए आप इतनी सरलता से स्विकार कीजिए ये कोई बहुत बड़ा साइंस है और कोई बहुत बड़ा नाक पकर करके हमाले में जाके बैठना पुड़ता है ऐसा नहीं है जी बहुत सरल है आप उस पल को जीने की कोशिश कीजिए अगर उस पल को आप जी भरके जीते हैं तो वो आपकी शक्ति मन जाता है बहुत से लोग आपने देखे होंगे सुबे चाई पीते रहते होंगे अकमार पढ़ते होंगे परिवार की लोग कहते होंगे अरे पानी गरम हो गये चलो जल्दी नाने के लिए चलो नहीं नहीं मुझे अख़बार पढ़ना है फिर कहेंगे नहीं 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 थन्दा हो जाएगा फिर भी कहेंगे नहीं मुझे अख़बार पढ़ना है कभी मुन माताओं से मैं कहता हूँ जो घर में ऐसी परिशानी करते हैं नुग जर शाम को पूछो काज अखवार में क्या पढ़ा था मैं 99% लोग बताता हूँ वो नहीं कह पाएंगे कि आज के अखवार के हिल्लाइन क्या थी क्यों वो न जागरग है न वो उस पल को जी रहा है वो आदतन पन्ने गुआ रहा है आँखे देख रही हैं चीजे पड़ी जा रही है कुछ भी रजिस्टर नहीं हो रहा है और अगर रजिस्टर नहीं हो रहा है तो मेमरी चिप में जाता नहीं है इसलिए आपके लिए पहली बावश्रक्ता ये है आप जो भी करे उसे उस वरतमान को और मेरा अभी भी मत है कि परमातमा की इस रस्टी को सबसे बड़ी कोई सोगाद है अगर मुझे कोई पुछेगा तो मैं कहूंगा वो सोगाद वरतमान है जो इस वरतमान को जान पाता है जो इस वरतमान को जी पाता है जो इस वरतमान को आत्मसद कर पाता है उसके लिए भविश्य के लिए कभी भी क्वेश्चन मार्क नहीं होता है और मेमरी का भी यही कारण है कि हम उस पल को नहीं जीते और उसके एक आरा हम उसको घवा देते दूसरा मेमरी का जीवन से समन्ध होता है सिर्व एक्जाम से है ये सोचोगे तो फिर तो आप उसकी कीमत ही नहीं समझते हैं उसका मुल्ले ही नहीं समझते हैं अगर माल दीजिए आपके किसी दोस्त का जन्मदीन आपको याद रहा और आपने जन्मदीन पर उसको फोन किया आपकी तो वो मेमरी थी जिसके करण आपको जन्मदीन याद रहा लेकिन वो मेमरी आपके जीवन की विस्तार का कारण बन जाता है जब उस दोस्त को टिलीफोन जाता है उसको अभे वाँ उसको मेरा जनमदी इतना याद था मतलब मेरे जीवन की एमियत उसके जीवन में है वो जीवन भर आपका बन जाता है कारण क्या था वो एक मैमरी मैमरी जीवन के विस्तार का बहुत बड़ा बहुत बड़ा कटलिक एजन्ट है और इसलिए हम हमारी स्मृति को सिरफ परिक्षा तक सवाल जवाब तक सिमित न करें आप उसका विस्तार करते चलिए जितना विस्तार करेंगे चीजे अपने आप जुड़ती जाएगी दूसरा आप कभी दो बरतन लीजिए दो बरतन में पानी भरिए पानी भर करके उसके अंदर एक कोईन रखिए दोनों में पानी शुद्ध है स्वच्च है दोनो एकी प्रकार का पानी है दोनो एकी प्रकार के बरतन है दोनो एकी प्रकार के उसमें कोईन है और आप उसको देखिए लेकिन एक बरतन है जो हिल रहा है पानी इदर उदर हो रहा है नीचे कोईन है दूसरा स्थीर है आप देखेंगे कि जो स्थीर पानी वाला कोईन है वो आपको परफेक्ट दिखता है और सकता है उस पर लिखी हुई चीज भी दिखाई दे और जो पानी हिल रहा है वहाँ पर भी वही कोईन वही साइज है उतना ही गहरा है लेकिन दिखता नहीं क्यों पानी हिल रहा है बरतन हिल रहा है अगर मन भी ऐसे डोलता रहे और हम सोचें कि उसमें कॉईन जो है मुझे दिखाई देगा आपने देखा होगा एक्जाम में आपके समस्या यह होती है तो देखो यह बगल वाला तो उपर देखता नहीं लिखता ही रहता है अब मैं पीछे रह जाओंगा यहने दिमाग उसी में लगा पड़ा है आपका दिमाग इतना हल डोल हल डोल कर रहा है कि जो बीतर मेमरी रुपी जो कॉईन है न आपको दिखता ही नहीं है एक बार मन को स्थीर कर लीजिए मन को स्थीर करने की दिक्षत है तो जड़ा डीप ब्रिफिंग कर लीजिए तीन चार बार घहरी सांस लीजिए एक दम सिना तान करके आग बंद करके कुछ पल बैठिए मन सीर हो जाते ही वो कॉईन जैसे दिखने लगता है आपके मेमरी के भीतर पड़ी हुई चीज यूही उभर करके आना शुरू हो जाती है और इसलिए इश्वर ने जिसकी मेमरी जादा है उसको कोई एक्ष्टा एनर्जी दी है ऐसा नहीं है जी हम सब को हम हमारे सब का जो इंटर्लिट प्रोड़क्ट है रहे परमात्मा ने बहुत धन्से बढ़ाय हुआ है हम किसको पनवाते हैं किसको बढ़ाते हैं उस पर निर्भर करता है तो आप इसको भहत आसानी से कर सकते हो आपमे से जो लोग पुराने सास्तों को जानते होंगे कुछ तो कभी यूटूब पर भी कुछ चीज़ अवैलेबल होती है कुछ शतावधानी लोग होते है उनको एक साथ सो चीज़े आदाती है हमारे देश में इस चीज़े कभी कभी इसकी बड़ी परचलन हुआ करती थी तो हम इसको ट्रेंड कर सकते हैं अपने मन को भी ट्रेंड कर सकते हैं लेकिन मैं आज आप परिक्षा में जा रहा है इसलिए मैं उस दिशा में आपको नहीं ले जाओंगा लेकिन मैं कहता हूँ मन स्थीर रखिये आप अपने पास चीज़े पड़ी है वो अपने आप आना शुरू हो जाएगी आपको वो दिखना शुरू हो जाएगी आपका उसका स्मर्ण होना शुरू हो जाएगा और वो ही बहुत बड़ी ताकत बन जाएगा